नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका खीटी बगवानी.डॉट कॉम में दोस्तों अच्छ हम आपको बता रहे एक खास खबर जीहा दोस्तों गाई का दूद फृत्वी पर सर्वोत तमाहार है और क्यों है गौमाता का महत्व और देशी गोपालन क्यों है आने वाले समय की मांगा ये जाने इस वीडियो में मनुश्य की शक्ती एवं बल को बढ़ाने वाला गाई का दूद जैसा दूसरा कोई श्रेष्ट पदार्थ स्त्रिलों की में नहीं है केवल देशी गिर गाई के दूद में ही विटमिन ये होता है गाई का दूद अत्यांत स्वादिष्ट स्निक्त मुलायम चिकनाई से युक्त मदूर शीतल बुद्धिवार्थक बलवार्थक स्मृतिवार्थक जीवन दायक रक्त वर्धक वाजिकारक अयुशिकारक एवं सर्वरोग को हरने वाला है एक कहते है कि इस दूद को पहन से कभी नहीं होगा कैंसर देशी गाई की पीट पर मोटा सा कून भी अत्वत्थुई मेरी भाशा में हम्प होता है जिसमें सूर्य के तूनाडी होती है जुसूर्य की किरणों के संपर्क में आते ही अपने दूद में स्वर्ण का प्रभाव छोड़ती हैं जिस कारण गाई के दूद में स्वर्ण तत्वर समा जाते हैं देशी गिरगाई का दूद पीने से कभी भी कैंसर का रूग नहीं होगा वैग्यानिकों के अनुसार गाई के दूद में 8 प्रकार के प्रोटीन, 6 प्रकार के विटिमिन, 21 प्रकार के इमनो एसिड, 11 प्रकार के चर्ब युक्त एसिट, 25 प्रकार के खनिज तत्व, 16 प्रकार के नाइट्रोजन योगिक, 4 प्रकार के फॉसफोरस योगिक, 2 प्रकार की शर्करा इसके अलावा मुख्य खनिज, सोना, तामा, लोहा, केलशियम, आयोडीन, फ्लोरन, सिलिकोन आदी भी पाए जाते हैं इन सब तत्वों के विद्यमान होने से गाई का दूद एक उत्कृष्ट प्रकार का रस आयन टॉनिक है जो शरीर में पहुँचकर रस रक्त मासमेद अस्थी को समचित मात्रा में बढ़ाता है यह पित्त शामक, बुद्धिवर्थ कोरसा अत्विक्ता को बढ़ाने वाला है गाई के दूद से एक ग्राम भी कॉलस्ट्रोल नहीं बढ़ता कहते है कि गाई अगर भूसे जहर भी खा लेती है तो जहर भी समा लेती है गाई यदि गाई कोई विशेला पदार्थ खा जाती है तो उसका प्रभाव उसके दूद में नहीं आता गाई के शरीर में सामान्य विशो को पचाने की अग्भुत क्षमता है ये जहर देसी गाई के गले के नीचे लटकने वाले मांस में ही रह जाता है। एक शोद किया गया जिसमें हर रोज देसी गाई को और अमेरिकन गाई को भोजन में थोड़ा थोड़ा जहर दिया गया। और जब उनका दूध निकाला गया तो देशी गाई के दूध में कोई जहरी लाग तत्वर नहीं मिला और अमेरिकन गाय में वही जहर पाया गया जो उसको खिलाया गया उमीद करते हैं ये जानकारी आपके लिए उपयोगी रही होगी वीडियो देखने के लिए शुक्रिया आपका और आधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेब साइट केती दो पर आपके लिएखने के लिए सकताई के लिए सकता हैं ये वेफ। करते हैं ये जानकारी के लिए वेफ।